Hello friends, welcome to your channel Wafadar dogs में आपका एक बार फिर स्वागत है। मेरा नाम है दीपक और जो आज मैं ब्रीड लेके आया हूँ वो लाया हूँ shihtzu. जी हाँ, बहुत ही प्यारी ब्रीड है shihtzu और टॉय ब्रीड में आती है और बिल्कुल अवेलेबल है फॉर सेल के लिए। आप इस दिए हुए नंबर पे आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं और जो कॉन्टैक्ट का टाइमिंग रहेगा वो रहेगा सुबह 10 बजे से लेकर रात को 10 बजे। और फ्रेंड्स, रात को 10 बजे के बाद प्लीज़ आप कॉल मत करिए। हाँ, आप व्हाट्सअप मैसेज लीव कर सकते हैं और व्हाट्सअप मैसेज आप किसी भी टाइम लीव कर सकते हैं। इन केस फ्रेंड्स हम आपका कॉल रिसीव नहीं कर पाते तो प्लीज़ आप हमें व्हाट्सअप मैसेज लीव करिए, हम आपके मैसेज का डेफिनेटली रिप्लाई करेंगे। और फ्रेंड्स, साथ में मैं आपको बताना चाहूँगा shihtzu की इंपॉर्टेंट टिप्स, तो कैसे केयरिंग करनी है और कैसे इनका रख रखाव करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इनकी इंपॉर्टेंट टिप्स के बारे में। और फ्रेंड, जो टिप नंबर वन है वो सबसे पहले मैं एडवाइस करूँगा, जो इनकी आंखों के आगे बाल आते हैं, इनकी आंखें तो बालों की वजह से दिखती नहीं है और हमें इनकी आंखों के आगे बाल टाइम टू टाइम कट करने चाहिए। उससे क्या होता है, इनका प्रॉपर जो विजन होता है वो इनको प्रॉपर दिखता है और इनको कोई डिस्टर्बेंस नहीं होती देखने में। और ये मैं इसलिए भी कह रहा हूँ क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। Let's suppose अगर आप कोई फ्लैट में रहते हैं, कोई भी फ्लोर पे रहते हैं, फर्स्ट फ्लोर, सेकंड फ्लोर, कोई भी फ्लोर हो, तो जैसा कि अगर ये बालकनी में जाते हैं, अगर विजन सही नहीं है तो ये वहाँ से छलांग लगा सकते हैं क्योंकि इनको पता तो है नहीं आगे क्या है। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा, इनकी जो आइज़ के आगे के बाल हैं वो आप टाइम टू टाइम कट करिए अगर आप फ्लैट्स फ्लैट्स में रहते हैं तो। और टिप नंबर सेकंड में आपको बताना चाहूँगा, जो इनका पॉटी एरिया होता है उधर भी आप बाल कटवाएं टाइम टू टाइम। तो जैसा कि ये पॉटी करेंगे तो पॉटी बालों में अटक सकती है, तो आप इसका ग्रूमिंग का भी ख्याल रखिए पॉटी एरिया में। तो ये थी मेरी टिप नंबर टू। और जो टिप नंबर थ्री है वो है ग्रूमिंग। और टाइम टू टाइम आप इनकी ग्रूमिंग करवा सकते हैं। अगर समर्स हैं तो आप समर्स में इनकी ग्रूमिंग करवा दीजिए। अगर आप अच्छी जगह, कूल जगह पर रहते हैं तो इनको कोई दिक्कत नहीं है। और जैसे इनके बाल बड़े होंगे तो आप कोई भी डिफरेंट स्टाइल इनका रख सकते हैं। जैसा कि आपने देखा होगा कई लोग चुटिया बांधते हैं और कई लोग पोनी टेल रखते हैं। तो shihtzu बहुत ही प्यारे लुक में आते हैं जब इनकी हेयर ग्रोथ अच्छी हो जाती है। तो ये थी मेरी टिप नंबर थ्री। और फ्रेंड्स और फ्रेंड्स टिप नंबर फोर मैं ये बताना चाहूँगा कि इनकी डाइट में आप कर्ड ज़रूर ऐड करिए। अगर समर्स हैं तो कर्ड बहुत हेल्प करती है इनके डाइजेशन में और इनका स्टमक ठंडा रखती है, तो उससे बच्चा बिल्कुल सही रहता है। और फ्रेंड्स, जो shihtzu होते हैं वो थोड़े नखरीले होते हैं खाने पीने के मामले में, तो आप घबराइए मत। कईयों की कॉल आती है कि हमारा shihtzu कुछ खा नहीं रहा, तो हमको यही सजेस्ट करते हैं कोई बात नहीं, आप खाना रख दीजिए, वो थोड़ी देर बाद आके ज़रूर खाएगा खाना, और ऐसा होता भी है। इन केस खुदा ना खास्ता कोई इसको डिजीज़ हो तो आप प्लीज़ डॉक्टर के पास ले जाइए अपने shihtzu को। और फ्रेंड्स ये अराउंड सेवेंटी डेज़ अराउंड बच्चा है और बहुत ही प्यारा है। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ। हाय करो कैमरे को, हाय करो, हाय करो, हाय करो बच्चों, हाय हाय करो, हाय। और फ्रेंड्स जो इसकी मार्किंग है बहुत ही ब्यूटीफुल है, आप देख सकते हैं वाइट हेड है इसका यहाँ से पीछे पे, और जो स्पेक्स कहे जाते हैं shihtzu के, और दोनों स्पेक्स इसके अच्छे बनते हैं और बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी में है। क्वालिटी तो आपको दिख ही रही है इसका फर, अभी बच्चा ग्रोइंग एज में है तो जैसे जैसे बड़ा होगा इसके बाल भी अच्छे बड़े होंगे और बिल्कुल लुक में आएंगे। और आप different types of hair style इसका रख सकते हैं। हाँ बच्चे। और फ्रेंड्स टिप नंबर फोर मैं आप बताना चाहूँगा, गर्मियों में आप इनको ज़्यादा चिकन और ज़्यादा अंडे मत दीजिए क्योंकि उनसे गर्मी हो जाती है। और हफ्ते में आप एक या दो बार चिकन ऐड कर सकते हैं, वो भी बोनलेस, जब तक आपका पपी साल का नहीं हो जाता उसके बाद ही बोन वाला चिकन आप उनको दे सकते हैं। और अंडा आप ऑल्टरनेट डेज़ पे दे सकते हैं इसको। तो मैं तो यही सजेस्ट करूँगा जितनी घर की डाइट हो उतना अच्छा है, जैसे दाल हो बिना तड़के वाली और रोटी हो, तो ये शौक से खाते हैं। और फ्रूट्स भी आप ऐड कर सकते हैं, कई फ्रूट्स होते हैं जो बीज वाले, हमें इनको नहीं देने चाहिए। और बिल्कुल परफेक्ट मार्किंग में बच्चा है और स्पेक्स बिल्कुल बन रहे हैं इसकी आंखों पर, और वाइट हेड फेस है इसका। और फ्रेंड्स पंच नोज़ है, आप देखिए साइड से तो इसकी नोज़ दिखती ही नहीं है। तो फ्रेंड्स video अच्छी लगी हो तो video पे प्लीज़ कमेंट करिए, आप अपनी राय बताइए कमेंट करके कि आपको video कैसी लगी और हमारा shih tzu puppy कैसा लगा। और प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिए। अपने जितने भी फ्रेंड्स हैं आपके पेट लवर्स हैं उन तक हमारी video पहुंचाइए। और देखते रहिए वफादार डॉग्स चैनल को, और बेल आइकन का नोटिफिकेशन बटन भी ज़रूर दबाएं ताकि आप लोगों तक हमारी latest video time to time आती रहे। जैसे अगर आप नोटिफिकेशन बटन दबाते हैं तो जैसे भी हम अपलोड करेंगे कभी भी video तो आपके पास नोटिफिकेशन ज़रूर आएगा आपके यूट्यूब चैनल यूट्यूब पर। चलिए friends, take care, bye bye. Bye कर दो, बाय कर दो, बाय।